So Hello Everyone, मैं आई हूँ आपके सामने एक अच्छी न्यूज लेकर के कि वोर्ड एक्जाम होगा तो किस टाइम पर होगा लोगों को बहुत इंतियात है इस चीज का कि वोर्ड एक्जाम कब से होने वाले हैं Mostly start हो जाते थे February, March में अब जो COVID का जो हमारा प्रड दूरिंग चल रहा है बच्छों ने तियारी नहीं करी है तो बहुत बच्ची बहुत परिसान थे कि एक्जाम होगा तो कब से start होगा तो आज जो हमारे पास एक नया announcement आया है कि जो हमारा exam है वो 4th of May से start होने वाला है और वो खतम हो जाएगा 10th of June को date sheet अभी announce नहीं हुई है इसमें आप confusion ना create कीजेगा और जो हमारे practicals हुआ करते थे वो हो करते थे कब से January से अब वो होंगे March में जाकर के तो basically आपके पास time है अच्छे से त्यारी करने का जो कि COVID के चलते लोगों ने नहीं कर पाया लोग कोचिंग ही नहीं गए बच्चे कुछ नहीं कर पायते अब आपके पास बहुत अच्छे त्यारी करने का time मिल गया है आप आराम से त्यारी कीजएगा और अच्छे से marks ले गाईएगा ठीक है तो अब इसमें एक problem यह थी कि लोग जो प्रिवोर्ट सभी हो रहे हैं लाइक तो सारे के सारो हमारा online mode पर हुआ था what is still बच्चा को इस बात का भी confusion है कि जो हमारा वोड exam होगा वो online होगा या offline होगा तो definitely वो offline ही होने वाला है just because आज वो चीज अनॉंस भी कर दी गया है तो आप लोगों ने जैसे offline देने के लिए सब को शोड दीजिए आपको offline ही करना है main exam जो हमारा वोड exam है और आपको उस level तक की तियारी करने होगी ठीक है और जो यह exam हो जाएगा उसके बाद रिजल्ट आने वाला है वह 15th of July को रिजल्ट टेक्लियर हो जाएगा अब देखिए लोग ना बहुत परि करनी है आपके पास जो तीन महीने है और बहुत अच्छी से आप इसको त्यार कर भी सकते है ठीक है हमारा वी चैनल है गड़ितों की क्लासे जो कि mathematics का ही है आप कोई भी आपको problem हो कैसा भी हो आप अच्छी से अपने पढ़ाई कीजिए का हमारा हमने भी बहुत सरे topics को इस सॉल्ब क्या हुआ है वट इस्चिल आपको फिर भी कोई कोई कोशस नहीं समझ में आता कुछ problem है आप उमको comment कर दिये हम आपको इसका definitely answer करेंगी करेंगे सो अच्छे से पढ़ाई करते रहिए और आपको कोई भी doubts कोई भी कुछ भी होता है हम आपके help करने के लिए हमेशा ready रहेंगे सो wish you all the best for your exam अच्छे से exam केजएगा Thank you